Hi everyone, I am Savita Sharma. So आज अगेन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूँ। इसमें मैं dece2 का dece2 solvedassignment जो है मैंने वीडियो डाली है, dece2 solvedassignment, उसका भाग ख और ग पूरा एक्सप्लेन करके दूंगी इस वीडियो में। तो आपके लिए वीडियो काफ़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि ये भाग ख और ग आपने खुद से प्रिपेयर करने होते हैं और ये आपको बुक में आंसर्स कहीं नहीं मिलते हैं। तो पूरा वीडियो देखें और चैनल पे नए आए हो, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और स्टार्ट करते हैं वीडियो। देखिए ये भाग ख है, इसमें हमने एक्सरसाइज 3 को लिया है, ठीक है। 3 एक्सरसाइज दिए होंगे आपको dece2 में भी, तो तीनों में से आपने एक को चूज़ करना होता है, एक को करना होता है, परफॉर्म करना होता है, अपनी मर्जी है, कोई भी करो। तो हमने भाग ख का तीसरा एक्सरसाइज करेंगे, dece2 का ये, ठीक है। पूरा वीडियो देखना है तो dece2 का सॉल्व असाइनमेंट का मैंने वीडियो डाला है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। और ऐसे भी आप सर्च करोगे भी D C, dece2 solvedassignment 2022 Savita's Tutorials करके तो आ जाएगा वो वीडियो और आप देख सकते हो, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं इसको। शिशु गृह केंद्र में 3 से 6 वर्ष के बच्चों के लिए उपयुक्त पौष्टिक आहार की योजना बनाना, ठीक है। तो ये है हमारा क्वेश्चन कि हमें क्या करना है, 3 से 6 वर्ष के जो आयु वर्ग के बच्चे हैं उनके लिए पौष्टिक आहार शिशु गृह केंद्र में बनाना है। तो केंद्र में जो जो आहार हम बना सकते हैं वही लिखने हैं इसमें। और उद्देश्य क्या है, शाला पूर्व बच्चों के लिए उपयुक्त पौष्टिक आहार की योजना बनाना, ठीक है। और अल्पाहारों का मूल्यांकन करना, ये है अल्पाहार जो होते हैं, ठीक है। तो अल्पाहार कौन कौन से ले लेंगे हम, 3 से, इस तरह से हम लिखेंगे, 3 से 6 वर्ष के, छः, तीन से छः वर्ष में आयु वर्ग के बच्चों के लिए उपयुक्त पौष्टिक आहार अल्पाहार इस प्रकार से है। तो इस, इस तरफ हमने अल्पाहारों के नाम और पूरा विवरण देना है और यहाँ पर सामग्री और कितनी मात्रा में हम देंगे उसको, ठीक है। तो ये इस तरह से हमने करना है। तो यहाँ पर हमने बेसन का चीला दे दिया, ठीक है। बच्चों के लिए काफ़ी हेल्दी न्यूट्रिशियस पौष्टिक होता है ये। इसमें हम क्या करेंगे, इसका थोड़ा सा प्रोसेस भी बता देंगे, विवरण दे देंगे इसमें। एक कटोरी में बेसन लें, इसको इसमें कटी हुई सब्जियां मिलाएं, नमक डालें और एक जो है घोल बना लें इसको, ठीक है। घोल को तेल में डालकर फैलाएं, दोनों तरफ बदलकर तल लें। तो थोड़ा सा विवरण हमने इसमें दे दिया है। और इसमें हमारी सामग्री और मात्रा कितनी होगी, बेसन का चीला बनाने के लिए बेसन ले सकते हैं आप, अगर थोड़े से बच्चे हैं काफ़ी केंद्र में तो 400 ग्राम बेसन ले ले, 500 ग्राम, ठीक है। कटी हुई सब्जियां डालें कटोरी उसमें और तेल तलने के लिए, बस ये सामग्रियां लगेगी उसमें। और सूजी का हलवा एक हम बनाएंगे, तो इसमें सूजी का हलवा बनाने के प्रोसेस तो बहुत इजी है। इसमें कढ़ाई में तेल डालकर सूजी को धीमी आंच में भूनना है और जब सूजी सुनहरी रंग की हो जाए तो चीनी और पानी पानी गरी डालकर पकाए, हलवा तैयार है, ठीक है। सूजी और इसकी जो है चीनी और गरी, ठीक है, कद्दूकस किया हुआ, तो ये हमने सामग्री दे दी। तो इस तरह से देना था आपने इसमें। अब देखो इसमें हमने ये बताना है कि खाद्य वर्ग कौन कौन से, दो चीज़ें हमने आइटम बताई तो कौन कौन से खाद्य वर्ग से लिए गए ये, ठीक है। तो बेसन का चीला जो है, चीले से कार्बोज जो कि ऊर्जा प्रदान करता है, तो ऊर्जा प्रदान करने वाला एक ले लिया हमने बेसन, बेसन, ठीक है। और इसमें हरी सब्जियां डाली है जो, और खनिज लवण तथा विटामिन प्राप्त होता है हरी सब्जियों से, है ना, प्रोटीन प्राप्त होता है, ठीक है। तो खाद्य वर्ग तीन से है ये। और हलवा से भी खाद्य वर्ग एक ऊर्जा तथा वसा प्राप्त हो रहा है, ठीक है, सारा कुछ मिल रहा है हमें तो, ठीक है। तो इस तरह से आपने देना है। बेसन के चीले बनाने की विधि, अब इसमें पूरी विधि पूरा बताना था यहाँ पर, पहले तो हमने ब्रीफ में बताया था, अब यहाँ पर पूरा बताना था हलवा बनाने की विधि। तो इस तरह से आप पूरा बता सकते हैं। और उसके बाद फिर इन जो भी चीज़ें आपने हैं इसका मूल्यांकन भी करना है। मूल्यांकन के लिए आपने यहाँ पर दिया होगा, आपने राइट रॉन्ग इस तरह से लगाना है। बच्चे के लिए पकड़ने में आसान है हमारा जो चीला है, यस है, आसान है बिल्कुल, उसको पकड़ के खा सकता है बच्चा। बनाने में आसान है, यस हमारा चीला तो बनाने में बहुत आसान था, ठीक है। परोसने में आसान है, यस परोसने में भी आसान है। बनावट और में विविधता है, यस वैरायटी है, इसमें डिफरेंट है कुछ, है ना। आकर्षकता के लिए रंग आकार में तो हमने सब में इसमें राइट लगा दिया है। इसमें आप कुछ और भी अपने एरिया के अलग से खाद्य पकवान भी दे सकते हैं, ठीक है। तो मैंने एक एग्जांपल दिया है। और इसके अलावा इसमें अल्पाहार की सभी कसौटियों को पूरा करता है, यस सारी कसौटियाँ जो भी ये है इसमें हमने राइट लगाया है, तो सबको कसौटियों को हमारा पूरा कर रहा है। अगर कहीं नहीं कर रहा है तो उसको गलत भी लगा सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। फिर उसके बारे में बताना है कि कैसे कर रहा है, क्योंकि ये अल्पाहार सभी पोषक तत्व जो अल्पाहार लिए हमने इसमें सभी पोषक तत्व विद्यमान हैं, सभी खाद्य वर्गों को सम्मिलित किया गया है इसमें हमने, जैसे ऊर्जा प्रदान करने वाले खाद्य है ना, सारा कुछ लिया है हमने इस तरह से। और बेसन का चीला बच्चा बच्चा आसानी से हाथ में पकड़कर खा भी सकता है उसको। ये अल्पाहार खाने में भी बहुत स्वादिष्ट होते हैं, साथ ही इसे बनाने की विधि भी काफ़ी सरल है, सामग्री भी घर में ही आसानी से उपलब्ध हो जाती है, इसीलिए जो है ये जो है बिल्कुल सही उपयुक्त है। तो इसके बाद जो है भाग ग इसमें हो गया। अब भाग ग आ गया आपका। भाग ग में भी इस तरह से आपको तीन आपको चॉइस दी होगी, उसमें से एक ही आपने करना है। तो हमने अभ्यास छः को चूज़ किया है और इसमें देखो क्या लिखा है कि माताओं के साथ आहार सर्वेक्षण के लिए 24 घंटे के आहार से आहार के स्मरण को विधि का प्रयोग, आहार के स्मरण की विधि का प्रयोग करते हुए एक से तीन वर्ष के दो बच्चों के आहार अंतर्ग्रहण संबंधी सूचना एकत्रित करनी है। ए एक से तीन वर्ष के दो बच्चे लेने हैं और उन उनके बारे में आपने सर्वेक्षण करके उनके बारे में आपने सूचना इकट्ठी करनी है, ठीक है। तो आपको लिए मैं एग्जाम्पल के लिए दे रही हूँ, आप इसे डिफरेंट भी लिख सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। एक से तीन वर्ष की उम्र की बच्चों की आहार पद्धति का अध्ययन करना, आहार विश्लेषण करना, उद्देश्य है इसके ये सामाजिक आर्थिक स्तर का प्रभाव पता भी, प्रभाव और चर्चा भी पता करना, ठीक है। आहार सर्वेक्षण के 24 घंटे के आहार की स्मरण स्मरण विधि का स्मरण करते परिवार के बच्चे के आहार अंतर्ग्रहण निर्धारण सूचना रिकॉर्ड करने की अनुसूची आपने देनी है। अब यहाँ से हम हम स्टार्ट कर रहे हैं आंसर। तो पहचान ब्यौरे सबसे पहले, ठीक है। तो इसमें आपने पूरा नाम, शहर का नाम, तिथि देनी है, शहर का नाम, बच्चे का नाम, है ना, और बच्चे का लिंग, ये देना है अपने अपने हिसाब से जो भी आपने रिकॉर्ड रखा है। और उसके बाद परिवार के सामाजिक आर्थिक ब्यौरे देने हैं आपने कि जैसे कि माता इस इस साइड माता, इस साइड पिता, है ना, पिता और माता, फिर उनकी शैक्षिक योग्यता, शैक्षणिक योग्यता और व्यवसाय क्या है दोनों, और आय। इसमें एक निम्न परिवार से लेना था बच्चा और एक उच्च आय वर्ग परिवार से लेना था, ठीक है। तो हमने एक ये वाला निम्न आय वर्ग जो कि मजदूर है माता पिता दोनों, तो उससे लिया है, और एक अमीर जो है उच्च आय वर्ग से लेना था, ठीक है। परिवार की संरचना बता देनी, कितने कितने बच्चे, कितने परिवार में लोग हैं, ठीक है। इस तरह से आपने ये पूरा देना है। इसके बाद आहार अंतर्ग्रहण, इसमें पूरा आहार का बताना, बच्चा सुबह से शाम तक क्या क्या खा पी रहा है, ठीक है, सारा का सारा। तो आ, बनाए गए व्यंजन, ठीक है, इसमें पूरा बताना है आपने। प्रयुक्त सामग्री, क्या क्या सामग्री प्रयुक्त हुई, कच्ची सामग्री क्या, पक्की सामग्री क्या डाली है उसमें, पकाई गई सामग्री क्या गई है, कितनी मात्रा है, पूरा डिटेल में आपने इसमें देना है। तो प्रातः उठते ही सुबह का नाश्ता, दोपहर का भोजन, चाय, अल्पाहार, रात का भोजन, इसके अलावा अन्य और क्या चीज़ लिया उसने ये भी देना है। और किसी आहार के संदर्भ में मिलाए पूरक आहार, है ना, उपयुक्त से अतिरिक्त अन्य खाई गई कोई चीज़, तो ये सारा कुछ आपने भरना है। इसके अलावा आहार अंतर्ग्रहण, तो इसमें भी आपने ये देना है। इसमें भी आपने फिर दूसरे बच्चे के भी देना है जो आपने उच्च आय वर्ग से लिया है, उस पर पूरा उसका रिकॉर्ड देना है, नाम, बच्चे का नाम, आयु, पिता का, बच्चे का लिंग, है ना। तो इसमें परिवार के आर्थिक ब्यौरे क्या है उनके, ठीक है, उनकी शैक्षणिक योग्यता, माता पिता की आय कितनी है, व्यवसाय क्या करते हैं, ये आपने भरना है, ठीक है, अपने रिकॉर्ड के हिसाब से जो भी है।
फिर उसका भी इस तरह से यहाँ पर ये इस तरह से पूरा आहार अंतर्ग्रहण पूरा देना, दूसरे बच्चे का यहाँ से देना है आपने। तो ये भी आपने इस तरह से भरना है कि प्रातः उठते ही उसने क्या खाया। देखो जो निम्न आय वर्ग का बच्चा उसमें और जो उच्च आय वर्ग का बच्चा है उसमें कुछ तो डिफरेंस खाने में आएगा ही आएगा। तो इस तरह से आपने दिखाना है कि उसने क्या क्या एक्स्ट्रा उसने खाया था, ठीक है। अल्पाहार में फल अतिरिक्त उपयुक्त अतिरिक्त अन्य आहार में फल सेब इस तरह से खा लिया उसने। तो ये सारा आपने दे देना। लास्ट में आपने क्या करना है, इसका विश्लेषण करना है। विश्लेषण में दोनों परिवार के बच्चों को भोजन पर्याप्त मात्रा में दिया जाता है। उच्च आय वर्ग से संबंधित व निम्न आय से संबंधित दोनों बच्चों को उचित भोजन मिलता है, परंतु उच्च आय वर्ग के बच्चे को कुछ अधिक बार भोजन कराया जाता है। साथ ही भोजन में अधिक चीज़ें सम्मिलित थी, जैसे कि दही या फल, है ना, टोस्ट, बटर आदि, ये चीज़ें एक्स्ट्रा थी उसमें अतिरिक्त थी। और उतना इसका भोजन जो है संतुलित आहार था तथा जो बच्चे का नाम है आप उसमें दे, दे सकते हैं कि इसका जो भोजन था संतुलित आहार था तथा इसमें खाद्य वर्ग के तीनों वर्ग पाए जाते हैं। तुलना करना है आपने दोनों के बच्चों के उसमें, तो जो भी आपने नाम लिखे उन दोनों की तुलना करनी है कि का भोजन अधिक संतुलित भोजन था क्योंकि इसमें फल, सब्जियां, दूध, बटर का प्रयोग ज़्यादा था, खाने का समय और ज़्यादा बारी अधिक था, ठीक है। तो ये तुलना कर दी आपने। लास्ट में आपने सलाह भी देनी है अपनी। आ, माताओं को सलाह है कि इस आयु वर्ग के बच्चों को थोड़ी थोड़ी अंतराल में भोजन अवश्य कराएं क्योंकि बच्चे का एक बच्चे एक साथ ज़्यादा भोजन नहीं खा सकते हैं। साथ ही भोजन को भोजन में कंदमूल, घी, मांस भी सम्मिलित करें। इस तरह से आपने पूरा देना था ये। तो आई होप आपके लिए वीडियो यूज़फुल रहा होगा और कुछ भी आपको डाउट्स है अभी भी स्टिल तो आप कमेंट्स करें, ज़रूर कमेंट्स करें और मैं आपको कमेंट्स के डेफिनेटली आपको आंसर दूंगी। Thank you.